Hello everyone, welcome to my channel. आज आप देख रहे हैं ये जो रेसिपी है मटर पनीर की है। थोड़ी सी अलग स्टाइल से बनाई है पर ये बहुत टेस्टी बनती है और खाने में बहुत ही उम्दा स्वाद। आप एक बार बनाओगे तो आपके गेस्ट आपसे पूछेंगे कि कैसे बनाया। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए पहले हमें क्या करना है, मटर को बॉईल कर लेना है और पनीर में मिर्ची, नमक और हल्दी ये मिला के इसे फ्राई करना है। इससे क्या होता है, पनीर में एक कलर अच्छा आता है, इसका टेक्सचर अच्छा होता है। हाँ, बहुत बार पनीर भूनने के बाद थोड़ा सा चुई हो जाता है हार्ड, तो उसके लिए क्या करना है, हमको गर्म पानी और नमक में पनीर को उबाल के रख देना है, उसी पानी में छोड़ देना है जब तक हम सब्जी का बाकी प्रोसेस करेंगे। उसी तेल में हमें लौंग, इलायची, जीरा और अदरक, लहसुन और मिर्ची, इन चार इन सारी चीज़ों को थोड़ी सी फ्राई कर लेनी है। फ्राई करने के बाद हम इसमें ओनियन डाल देंगे। ओनियन को यहाँ पे ध्यान रखना है आपने कि मतलब ऐसे कच्चा कच्चा नहीं रखना है, इसको अच्छे से फ्राई करना है, क्योंकि जो चीज़ें हम सब्जी में फ्राई करके डालते हैं ना, उससे टेस्ट में काफ़ी फ़र्क पड़ता है। थोड़ा सा अगर इसका टेक्सचर चेंज हो जाएगा तो आपकी सब्जी की ग्रेवी चेंज हो जाएगी और टेस्ट तो आप बोलोगे पता नहीं मैं कैसे बताया। तो ये चीज़ आपको छोटी सी बात है पर इसको ध्यान में रखना है। इन दोनों को, प्याज और टमाटर को अच्छे से भूनना है, इसी पे आपके ग्रेवी का जो टेस्ट होगा वो डिपेंड करता है। तो इस तरह से ये भुन गया है, अब इसे मिक्सी में हम पेस्ट बना लेंगे। अब फिर एक कढ़ाई में तेल डालना है, उसमें जीरा डालना है, उसके बाद थोड़े से सूखे मसाले जैसे हल्दी, लाल मिर्च और कश्मीरी लाल, ये तीनों डालने के बाद ये पिसा हुआ मसाला डाल देंगे जो प्याज और टमाटर का हमने भून के रखा था। ये तो पहले से भुना हुआ है इसलिए बहुत ज़्यादा तो इसको भूनना नहीं है, फिर भी इसको थोड़ा सा भूनना है तो क्योंकि हम पीसने में थोड़ा सा पानी वगैरह इस्तेमाल करते हैं तो वो कच्चापन थोड़ा इसका ख़त्म हो जाए। और लास्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। और यहाँ पे मटर के लिए इम्पॉर्टेंट रखना है कि मटर और पनीर दोनों पहले से बॉईल करके मतलब प्रिपेयर रखना है और सिर्फ मसाले में हमें डालना और ग्रेवी डालनी है। तो मटर को या तो हार्ड है तो उसको बॉईल कर लीजिए और फ्रोजन है फिर तो कोई बात ही नहीं है। और जब ये मसाला भुन जाता है दोस्तों, फिर उसी में आप थोड़ी देर मटर और पनीर इन दोनों चीज़ों को जब हम फ्राई करते हैं ना मटर को भी साथ-साथ, तो इससे भी सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मटर डालने के बाद भी एक मिनट या दो मिनट पक्का आप मसाले के साथ उस मटर को भूनोगे तो मटर में भी पूरा स्वाद आता है मसाले का, नमक का। और फिर हम इसमें भुना हुआ अपना जो पनीर हमने रखा था वो भी हम डाल देंगे। पनीर डालने के बाद भी मैं ज़्यादातर सब्जियों में एक या दो मिनट मैं ज़रूर उसको चलाती हूँ या भूनती हूँ मैं अच्छे से, मुझे ये चीज़ प्रोसेस अच्छा लगता है। फिर आप इसमें पानी इस्तेमाल करना, आप सूखा भी रख सकते हो, दाल चावल पे खाना हो या कुछ, वो आपके ऊपर निर्भर करता है। और पानी ज़्यादा रखना या कम रखना ये भी आप पे डिपेंड करता है। पूड़ी पराठे के साथ थोड़ी ग्रेवी वाली सब्जी ही अच्छी लगती है। पानी भी आपने बहुत ज़्यादा नहीं डालना, हल्का सा पानी रखना, एक दो मिनट बॉयल आने के बाद धनिया पत्ता डालना है और आपकी सब्जी रेडी हुई। आप इस तरह से एक बार सब्जी ज़रूर बना के देखना, मटर पनीर बहुत टेस्टी बनती है। तो friends, thank you for watching, like subscribe share my channel, और अगर अच्छी बनती है तो कमेंट में ज़रूर लिखना। Bye bye.